नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे तेज नियूस अलिगड के आगरा रोड स्टील फैक्टरी में कार से कुछल कर मजदूर की मौत हो गई घटना का लाइब वीडियो वाइरल हो रहा है दरसल अलिगड के थाना सासनी गेट इलाके के आगरा रोड पर चंडर मोहन उर्फ चंडू और अतुल की साधनी स्टील नाम से कंपनी मौजूद है जहां बताया जा रहा है कि मालिक की कार गेट के बाहर खड़ी थी और अचानक तेज रफतार से फैक्टरी के अंदर की ओर चल पड़ी तभी पिछले काफी समय से कंपनी में सूपरवाइजर पत पर कारे रत भगवान दास जो जिला हातरस के सासनी स्थेत हनुमान चौकी के निगट नगला रूद का निवासी बताया गया है वो कार के सामने आ गया जिसे कार रौंद ते हुए फैक्टरी के अंदर चली गई मौकी पर मौझूद लोगों ने भगवान दास को उठाया लेकिन तब तक उनकी मौथ हो चुकी थी घटना की सुचना मिलने के बाद मौके पर पहुचे परिजनों ने कमपनी के मालिक पर कार से कुचल कर हत्या का आरोप लगाया है मृतक के भाई का कहना है कि पिछले कुछ समय से तनक्वाव को लेकर मालिक और भगवान दास के बीच कहा सुनी चल रही थी जिसकी जानकारी मृतक अपने भाई वाद ने परिजनों को पहले ही दे चुका था इसलिए साजिशन उसे कार से कुचल कर मौत के घाट उतार दिया गया फिलाल परिजन पुलिस से इंसाफ की गुहार लगा रहे है पुलिस निश्रफ का पंचनामा करके पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया है आपको बता दे इस दरदना कार एक्सिडेंट का वीडियो सोशल मेडिया पर भी जम कर वाईरल हो रहा है हालाकि इसमें अभी कोई भी गिरफतारी नहीं हुई है बताए ये भी जा रहा है कि कार के अंदर बच्चा बैठा हुआ था जिससे कार का एक्सिलेरेटर दब गया और ये घटना घटी थो गई अलिगर से पंकच चौदरी की रिपोर्ट आज ऐसा हुआ दो पैर में गाड़ी खड़ी भी थी गेट पर और ड्राइवर गाड़ी चला के लाया ड्राइवर था अंदर लिखता कौन था ये तो पता ही नहीं देखा ही नहीं किसी ने और आया तीज स्वीड से अंदर रोंदी आप आप लोग वाह मौझी थे के ड्राइवर था उसमें या मालिक चला रहा था ये तो अंदर कोई पता ही नी सब्सक्राइब था या माले क्या हुआ निक्या अपको मारा गया या मारा गया माले की सोची साथ जी पिला लेंगा गाड़ी दी धेर से घड़ी है जब चैना लेंगे उसे गाड़ी चड़ा दी पर एक वीडियो में ये भी दिखा जा रहा है कि तालिया हुज रही है तो के मारा गया मारा गया मटर है पिलान है बिलकुँ किस गाउं के रहने वाले थे नगलारूंद के क्या करते थे इस फ्रेक्ट्री में आपके नहीं अजय है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेर करें, साथ ही अमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए घंटी बटन दबाएं